दोस्तों, आज हम बात करेंगे अपने वीडियो के लिए हाई रेशियो thumbnail कैसे बनाएं और कैसे लगाएं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, पहले आप देख लीजिए मेरे इस वीडियो में हाई रेशियो thumbnail नहीं लगा, क्योंकि मुझे आपको बताना था, इसलिए मैंने इस वीडियो में हाई रेशियो thumbnail नहीं लगाया।
जैसा कि आप स्क्रीन पर देख पा रहे हैं, यह टू बडी कीवर्ड का रिजल्ट है। इसमें हाई रेशियो thumbnail के आगे क्रॉस कट लगा हुआ है। मैं इसे टिक करके दिखाऊंगा। दोस्तों, इसके लिए मैं आपको दो तरीका बताऊंगा। पहला तरीका जब आप thumbnail बना रहे हो, दूसरा तरीका जब आप thumbnail बना लिए हो। स्टार्ट करते हैं फर्स्ट तरीका, जब आप thumbnail बना रहे हो। जैसा कि आप स्क्रीन पर देख पा रहे हैं, मैं पिक्सल लैब ऐप में अपना thumbnail बना रहा हूँ। सेव करने के लिए सेव बटन पर क्लिक करें, सेव एज इमेज पे क्लिक किया और जहाँ पे कस्टम लिखा है, सारा खेल इसी का है, कस्टम पर क्लिक करो। यहाँ आपके सामने कुछ ऑप्शन शो करेंगे। आपको यहाँ पे वेरी हाई या अल्ट्रा पे क्लिक करना है। जैसा कि आप स्क्रीन पे देख पा रहे हैं, मैं वेरी हाई पे क्लिक कर रहा हूँ। वेरी हाई पे क्लिक करने के बाद सेव टू गैलरी पे क्लिक करें। अब आपका इमेज सेव हो गया। अब मैं इसे लगाता हूँ अपने वीडियो पे। ओपन करता हूँ अपना वाई टी स्टूडियो। जैसा कि आप देख पा रहे हैं, ओपन हो गया मेरा वाई टी स्टूडियो। जाता हूँ मैं अपने उस वीडियो पे और लगा देता हूँ thumbnail जो कि मैंने आपके सामने एक्सपोर्ट किया है। वीडियो पे क्लिक किया और पेंसिल पे क्लिक करके एडिट सेक्शन में आके अपने thumbnail को एडिट करता हूँ। मेरा गैलरी ओपन हो गया। अब मैं वह thumbnail चूज करूंगा जो कि आपके सामने एक्सपोर्ट किया था। thumbnail सेलेक्ट करने के बाद सेव बटन पर क्लिक करें। सेव बटन पर क्लिक करने के बाद आपका thumbnail सेव हो गया। अब आपको बैक करके दिखाते हैं अपने ब्राउजर में जाके। इसके लिए अपना ब्राउजर ओपन कर लिया। अब आपके सामने पहले वाला पेज आ रहा है। मैं इसे एक बार रिफ्रेश करूंगा। जैसा कि आप स्क्रीन पर देख पा रहे हैं, मैं इसे एक बार रिफ्रेश कर रहा हूँ। रिफ्रेश होने के बाद अब आप देखिए इस thumbnail का रेशियो क्या है। इसके लिए मैं स्लाइड अप करूंगा और आपको दिखाऊंगा इस thumbnail का रेशियो क्या है। मैं स्लाइड अप किया और थोड़ा वेट कर लीजिए, ट्यूब बडी को खुलने में कुछ सेकेंड लगता है। जैसा कि आप देख पा रहे हैं ट्यूब बडी ओपन हो गया। अब आप देखिए इसका क्या रेशियो है। जैसा कि आप स्क्रीन पर देख पा रहे हैं, जिस स्थान पे high ratio thumbnail cross cut था वहां पे अब टिक लग चुका है। इसका मतलब आपका thumbnail हाई रेशियो में सेट हो गया। अब बात करते हैं सेकेंड मेथड के बारे में। अगर आपके पास thumbnail पहले से ही हो तो क्या करें। इसके लिए आपको अपने thumbnail को पिक्स आर्ट एप्लीकेशन में सेंड करना होगा। जैसा कि आप स्क्रीन पर देख पा रहे हैं, यह मेरा thumbnail है जो कि हाई रेशियो नहीं है। इसको मैं पिक्स आर्ट एप्लीकेशन में शेयर कर रहा हूँ। जैसा कि आप स्क्रीन पर देख पा रहे हो, मैंने अपना thumbnail को पिक्स आर्ट एप्लीकेशन में शेयर कर दिया। अब आपको टूल बटन पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपको रिसाइज बटन पे क्लिक करना है। यहाँ पे जो आपके सामने आएगा उसे डिलीट करके आपको पहला को छब्बीस सौ कर देना है। जैसा कि आप स्क्रीन पे देख पा रहे हैं, मुझे यहाँ चार सौ अस्सी आया था, मैं इसे डिलीट करके यहाँ पे मैं छब्बीस सौ कर दूंगा। अब आपको डन कर देना है। सेकंड ऑटोमेटिक ले लेगा। आपको रिसाइज पे क्लिक करना है। सेव करने के लिए एरो पे क्लिक करें और सेव टू गैलरी पर क्लिक करें। अब आपका thumbnail आपके गैलरी में सेव हो गया। प्रोफेशनल गेमिंग thumbnail बनाना है, ये वीडियो देखो।